हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। Archana kitchen में आपका स्वागत है। चावल का खीर बनाएँगे बहुत ही आसान तरीका से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने के लिए डेढ़ लीटर दूध को गर्म होने के लिए रख दिए। गर्म भी देखिए मेरा हो गया है। दो और इसमें बॉयल आने देते हैं। डेढ़ लीटर दूध के लिए दो चम्मच चावल लेंगे। ये मेरा बासमती चावल है खीर बनाने वाला। तो इसको अब धो लेते हैं। दूध में मेरा बॉयल आ गया तो चावल धो लिए थे दो बार अच्छे पानी से। इसको डाल देंगे। डेढ़ लीटर दूध के लिए इतना चावल बहुत है, इससे ज़्यादा ना डालें। और इसको थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। और इसको मिला देते हैं। का फ्लेम एकदम मीडियम से थोड़ा सा लो रखेंगे। और इसको बीच बीच में चलाते रहना है। फुल क्रीम दूध का ही यूज़ करें तो उससे खीर बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। और इसके ऊपर मलाई बन रहा है तो इसको बीच बीच में चलाते रहना है। आप चाहें तो मोटा चावल का भी खीर बना सकते हैं। हम खीर बनाने वाला चावल का यूज़ किए, इससे बहुत ही अच्छा खीर बन के तैयार होगा। और इसको बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो नीचे लग जाएगा बर्तन में। इसको चला लेंगे। मलाई इसके ऊपर बनते रहेगा तो इसको बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो ये ऊपर आ जाता है। और बहुत ही अच्छा खीर बन के तैयार होगा। जब हम चावल डाले थे तब हाई फ्लेम पे पकाए थे, उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर दिए हैं और मीडियम फ्लेम में 10 से 15 मिनट तक पकने छोड़ देंगे। खीर देखिए मेरा पक चुका है। देखिए कितना अच्छा खीर बना। 10 से 12 मिनट में मेरा ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। तो और पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ेंगे। ड्राई फ्रूट डालेंगे तो ड्राई फ्रूट में काजू और बादाम को बारीक काट लिए हैं छोटा छोटा पीस में। खीर को एक बार चला लेंगे। मेरा रबड़ी दार खीर बन के देखिए कितना अच्छा गाढ़ी खीर बनी है। अगर आपका दूध पतला है तो आप इसको हल्का मैश भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा बहुत अच्छा बन गया है। तो अब इसमें ड्राई फ्रूट जो काट के रखे थे उसको डालेंगे और इलायची पाउडर है इसको भी डालेंगे और थोड़ा सा ड्राई नट को बचा के रख लेंगे, बाद में गार्निश करेंगे। आप चाहें तो इसको सेलो फ्राई करके डाल सकते हैं। तो हम तो ऐसे ही डाल रहे हैं और इसको मिला लेंगे। देखिए मेरा खीर कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। देखिए कितना गाढ़ा है, इतना ही रखना है। अब इसमें चीनी डालेंगे तो थोड़ा और ये पतला होगा। चीनी डालेंगे इसमें, जितना चावल लिए थे उतना चीनी डालेंगे। आप चीनी ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से चीनी ले लें।
चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने हिसाब से लें तो ज़्यादा बेटर होगा। और इसको मिला लेंगे। देखिए चावल इतना अच्छा मेरा ग्रेवी बनके तैयार हुआ है, एकदम गाढ़ी ग्रेवी है, थिक ग्रेवी बनके मेरा तैयार हुआ है। अब यकीन मानिए बहुत ही अच्छा खीर बनके मेरा तैयार हुआ है। और इसको एक दो मिनट के लिए मेल्ट होने तक इसको पका लेंगे। दो मिनट तक इसको और पकने छोड़ देते हैं, फिर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। चीनी डाल के अच्छे से इसको पका लिए तो देखिए मेरा ग्रेवी एकदम बहुत अच्छा थिक ग्रेवी मेरा बनके तैयार हुआ है। देखिए तो गैस का फ्लेम ऑफ ऑफ कर देंगे। देखिए खीर ज़्यादातर ठंडी खीर खाने में अच्छा लगता है, लेकिन मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए खीर को बाउल में निकाल लिए हैं तो खीर बनके मेरा तैयार है। टोटल खीर बनाने में तीस मिनट लगेगा, तीस से पैंतीस मिनट में खीर बनके तैयार हो जाएगा। अगर हमारी kheer recipe आपको अच्छी लगी हो तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और अपने दोस्त और फैमिली मेम्बर में शेयर करें।